दोस्तों, अंग्रेजी सीखने के लिए पहले उसके basic समझना बेहद जरूरी है, और अगर आप जल्दी अंग्रेजी बोलना चाहते हैं तो ऐसे छोटे-छोटे वाक्य बोलना ब-, सीख लीजिए, बनाने सीख लीजिए। इंग्लिश आपकी मुट्ठी में है, एकदम basic से अंग्रेजी सीखें। शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। I am, I was, I will, I have, I had, I can, I should, I could, I do, I did, I would, I might, सबकी मीनिंग बताऊंगा। मेरा नाम है सरताज, मैं हूं आपका इंग्लिश ट्रेनर और आप देख रहे हैं सरताज सर की क्लास। शुरुआत करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं I am की। ये आप अपनी लाइफ में ले आइए अब इसे। I am, I am, I am, इसकी हिंदी सुनिए क्या होती है। I am की हिंदी होती है रहा हूं। कोई भी काम आप कर रहे हैं ना तो आप I am बोल दिया कीजिए, बस। मैं जा रहा हूं, मैं पढ़ रहा हूं। इस वक्त क्या कर रहे हैं? मैं पढ़ रहा हूं। मैं क्या कर रहा हूं? मैं पढ़ा रहा हूं। ठीक है, तो कोई भी काम, जैसे आप कह दी, कहिए मैं पढ़ रहा हूं, मैं पढ़ रहा हूं, ठीक है ना। तो कैसे बोलेंगे? I am reading, I am reading. कितना आसान है, है ना। I am going, मैं जा रहा हूं। I am coming, मैं आ रहा हूं। I am sleeping, मैं सो रहा हूं। कोई भी काम आप कर रहे हैं, I am. इसके बाद आता है I was, I was, यह है रहा हूं, जो अभी हो रहा है। अगर पुरानी बात बतानी हो तो रहा था, मैं सो रहा था, मैं पढ़ रहा था। क्लास से पहले आप क्या कर रहे थे? मैं टीवी देख रहा था। अच्छा, और उससे पहले मैं खाना खा रहा था। तो कोई काम पास्ट में करे तो आपको I was बोलना, I am की जगह। तो जैसे अभी अभी हमने बनाया मैं पढ़ रहा हूं, अब मैं बना देता हूं मैं पढ़ रहा था, मैं पढ़ रहा था। तो कैसे हो जाएगा I am की जगह I was reading, I was reading, बस सिंपल यार। इसके बाद आता है दोस्तों तीसरे नंबर पे I will, I will. इसकी हिंदी सुनिए, इसकी हिंदी है मैं कोई काम करूंगा, फ्यूचर। ये अभी जो आप कर रहे हैं, मैं पढ़ रहा हूं, मैं सो रहा हूं, मैं खेल रहा हूं, ये जो आप कर रहे थे। अब जो आप करेंगे भविष्य में, जो अभी किया ही नहीं है, I will, ये I will बोलेंगे। मैं जाऊंगा, मैं आऊंगा, कल सर मैं आपकी क्लास दोबारा देखूंगा, मतलब जिसके लास्ट में गा आ जाए, I will. जैसे मैं जाऊंगा, मैं कल जाऊंगा, या कल को टुमारो मैं जाऊंगा, इतना बोल देते हैं, मैं जाऊंगा। तो कैसे बोलेंगे मैं जाऊंगा? I will go. पहले तो I will go, इसमें I N G नहीं लगता, बस इन दो में लगता है। I will go, मैं आऊंगा। I will come, मैं कार चलाऊंगा। I will drive a car, मैं तुम्हें देखूंगा। I will see you, I will. इसके बाद आता है दोस्तों I have, I have.
I have का हिंदी में मतलब होता है चुका हूं, जो काम आप कर चुके हैं, आपका काम खत्म हो गया। मैं खाना खा चुका हूं, मैं सो चुका हूं, मैं टीवी देख चुका हूं, मैं इंग्लिश सीख चुका हूं, कोई काम कर चुका हूं, I have. इसके साथ थर्ड फॉर्म लगती है वर्ब की, है ना, ये ध्यान रखिएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी। चलिए खैर, जैसे मैं जा चुका हूं, मैं जा चुका हूं, तो कैसे बोलेंगे मैं जा चुका हूं? आई, है ना, वही पहले I have बोल देंगे, I have. जाने को गो बोलते हैं, लेकिन उसकी थर्ड फॉर्म लगानी है, वो आपको गूगल वूगल से मिल जाएगी। बाकी लाइफ में बोलते बोलते याद हो जाती है, कभी लिस्ट लेके याद करने बैठोगे तो नहीं होगी, दिमाग और खराब हो जाएगा, अपने आप याद हो जाती है, अपने आप लिखते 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 देख देख के याद हो जाती है। मैं जा चुका हूं, I have gone. अब आता है I had, ये उसका पास्ट वाला भैया, जैसे ये प्रेजेंट था ये पास्ट था, ऐसे वो प्रेजेंट है ये उसका पास्ट है। इसकी हिंदी है चुका था, चुका हूं, चुका था, मैं खा चुका था, मैं सो चुका था, मैं उससे मिल चुका था, मैं टीवी देख चुका था। तो जैसे मुझे बनाना है मैं जा चुका था, मैं जा चुका था, तो कैसे बनाएंगे मैं जा चुका था? I had gone, आई वही थर्ड फॉर्म इसमें भी लगनी है, I had gone. लो जी, मैं आ चुका था, I had come. मैं सो चुका था, I had slept. Sleep की थर्ड फॉर्म, सबकी थर्ड फॉर्म लगनी है। इसके बाद आता है I can, ये मेरा फेवरेट है, सबसे आसान है। I can का हिंदी मतलब होता है मैं कर सकता हूं। अब जो जो आप काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, मतलब जिसमें सकता सकती सकते लगना है, I can बोल दीजिए। मैं इंग्लिश बोल सकता हूं, मैं तुम्हें पढ़ा सकता हूं, मैं जा सकता हूं, मैं आ सकता हूं, मैं पैसे दे सकता हूं, कर सकता हूं ये काम, I can. जैसे मुझे बोलना है मैं जा सकता हूं, मैं जा सकता हूं, मैं जा सकता हूं, तो कैसे बोलेंगे? I can go, I can go. मैं आ सकता हूं, I can come, है ना, आई नहीं बोलते, वैसे आई बोलते हैं थोड़ा स्टाइल में, I can come, I can go. इसके बाद आता है I should. इसकी हिंदी होती है चाहिए, कोई काम करना चाहिए, मुझे जाना चाहिए, मुझे उससे बात करनी चाहिए, मुझे बोलना चाहिए, मुझे यहां बैठना चाहिए, मुझे पानी पीना चाहिए। I should, I, I should. जैसे मुझे जाना चाहिए, देखेंगे मुझे जाना चाहिए, तो कैसे बोलेंगे मुझे जाना चाहिए? I should go, I should go. लीजिए, मुझे जाना चाहिए, I should go. अच्छा चलिए, ऐसे मुझे आना चाहिए, I should come. मुझे बोलना चाहिए, I should speak.
I could आ गया, कुड, इसकी दो हिंदियां हैं, एक पाया पाई, एक सका सकी। दो क्यों है? वो इसलिए क्योंकि हिंदी में इसको दो तरीके से बोल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं नहीं जा पाया तो इसे ऐसा ही बोल देते हैं, मैं नहीं जा सका, बात तो एक ही है, कान इधर से पकड़ो या इधर से। मैं टीवी नहीं देख पाया यानी टीवी नहीं देख सका। मैं कार नहीं चला पाया, नहीं कार नहीं चला सका। तो पाया बोलिए या सका बोलिए, बात एक ही है। तो जैसे इसमें I could लगेगा, इसमें हम नहीं वाला बनाएंगे, थोड़ा अच्छा लगेगा नॉट के साथ। मैं नहीं आ पाया, मैं नहीं आ पाया, आ पाया। सो कैसे बनाएंगे मैं नहीं आ पाया? I could not, I could not come, ये लीजिए I could not come. मैं नहीं जा पाया या नहीं जा सका, I could not go. मैं नहीं बोल पाया, नहीं बोल सका, I could not speak. कितना आसान है यार, इससे ज्यादा हलवा चीज नहीं देखी मैंने जिंदगी में। नेक्स्ट आता I do, I do, इसकी हिंदी सुनिए। I do की हिंदी है करता तो हूं। अब किसी को ऐसे बोलना है ना, मैं पढ़ता तो हूं, मैं टीवी देखता तो हूं, मैं उससे प्यार करता तो हूं, मैं यहां रोज आता तो हूं, सर मैं कपड़े धोता तो हूं, करता तो हूं, I do. जैसे मुझे बोलना है मैं बोलता तो हूं, मैं बोलता तो हूं, तो कैसे बोलेंगे? I do speak, I do speak. मैं जाता तो हूं, I do go, I do go. मैं आता तो हूं, I do come, I do come. अच्छा, अब आता है I do के बाद I did. तो I did क्या है? ये इसका पास्ट है। इसका, इसका हिंदी मतलब होता है किया तो, यार मैं आया तो, मैंने उससे बात तो की, मैं बैठा तो, पास्ट की बात हो रही है, किया तो यानी ये काम मैंने पहले किया तो, मैं कम से कम बोला तो, वहां पे मैंने कम से कम पानी तो पिया, तो कोई काम किया तो। तो जैसे मैं आया तो, ये यही बनाते हैं, मैं, मैं आया तो, आया तो, ऊपर वाला था मैं आता तो हूं, है ना, नीचे मैं आया तो, तो कैसे बोलेंगे? I did come, I did come, लीजिए बन गया। कितना आसान है यार, है ना। चलो इसको सेपरेट कर लेते हैं जल्दी से, I did come. चलो आगे बनाते हैं। नेक्स्ट वाला दोस्तों देखेंगे I would. अच्छा, होमवर्क दूंगा अभी करने के लिए, बिना होमवर्क करे मत जाना प्लीज। ये सब इसलिए पढ़ा रहा हूं ताकि लास्ट में होमवर्क करके जाओ। और अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो ना वाले, तो इतने होनहार हो तुम, उन लाखों करोड़ों अरबों बच्चों में से हो जो इंस्टाग्राम पे ऐसे रील चलाते चलाते एजुकेशनल कंटेंट आता है ना, उसे हटाए कौन पढ़े, पर उनमें से, मतलब उनमें से नहीं हो, मतलब उन बच्चों में से हो जो उस कंटेंट पर रुक जाते हैं, जो पढ़ाई करते हैं, जो अपने डेटा का, अपने इंटरनेट का सही इस्तेमाल करते हैं। सो आज आपने कुछ बहुत कुछ सीखा होगा। चलिए अभी होमवर्क दूंगा, दो और पढ़ाऊं। I would, I would का हिंदी का हिंदी मतलब होता है मैं चाहूंगा।
ये अपनी ना इच्छा, अपनी विश बताने के लिए होता है। मैं चाय पीना चाहूंगा, मैं आज वहां जाना चाहूंगा, मैं तुमसे बात करना चाहूंगा, मैं तुम्हारा नाम जानना चाहूंगा। I would, I would, है ना। तो जैसे मैं वहां जाना चाहूं, मैं पतंग उड़ाना चाहूंगा, ये बनाते हैं, मैं पतंग उड़ाना चाहूंगा, चाहूंगा, है ना। सो I would, ये हो गया I would. इसके साथ लाइक जरूर लगाएंगे अगर चाहेंगे। I would like to पतंग उड़ाना, fly a kite, fly a kite, I would like to fly a kite, मैं पतंग उड़ाना चाहूंगा। मैं तुम्हारा नाम जानना चाहूंगा, I would like to know your name. मैं वहां जाना चाहूंगा, I would like to go there, I would like to. दोस्तों इसके बाद आता है I might, I might, इसकी हिंदी सुनिए, फिर होमवर्क की बारी आ रही है। I might का मतलब होता है कर पाऊंगा, मैं जा पाऊंगा या सकूंगा, है ना। मैं जा सकूंगा, मैं आ सकूंगा, मैं जा, मैं कर पाऊंगा, मैं जीत पाऊंगा या सकूंगा। जैसे मैं जा पाऊंगा या सकूंगा, ऐसे एक ही बात है, मैं जा पाऊंगा या सकूंगा, है ना। So I, I might, I might go, ऐसे ही मैं आ पाऊंगा, I might come, I might sleep, I might dance, या जो भी है। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट मारिए, फिर मैं आपको एक होमवर्क देता हूं छोटा सा, चलिए देता हूं। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए नजर आ रहे हैं, ये वही हैं जो मैंने आज आपको सिखाए हैं, सारी वही चीजें, वही कॉन्सेप्ट हैं और वही छोटे-छोटे सेंटेंसेस जो आप, मुझे यकीन है आप बनाएंगे, basic कॉन्सेप्ट है। तो इसे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिएगा, मैं आपके आंसर का इंतजार करूंगा, आपके कमेंट को लाइक करूंगा और जवाब भी दूंगा। और एक दूसरे के आंसर को देखा कीजिए, अगर कोई गलती हो तो उनकी हेल्प कर दिया कीजिए कमेंट में बता के कि भाई ये चीज नहीं, ये ऐसे बनेगा। सो बहुत बहुत शुक्रिया basic स्ट्रक्चर सीखने के लिए, ऐसी चीजें सीखने के लिए Sartaz Classes YouTube channel और Sartaz Classes Facebook page को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। मेरी किताब अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पर याद रखिएगा सिर्फ दो प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है, इसके अलावा कहीं और से मत लीजिएगा, यही दो प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। ऑर्डर कर सकते हैं इंडिया में कहीं भी घर बैठे। साथ साथ मेरा एप्लीकेशन है ग्रामर वाला, जिसको डाउनलोड करने के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अब जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक प्यारा सा लाइक देकर जाना।